आज आप नेता हो गए हैं और सिविल इंजिनरिंग उसके बाद यूट्यूब बेर और अब नेतागिरी इसकी वज़ा क्या है नेतागिरी तो सबसे बड़ी बात है कि अच्छे भ्यू के लिए हो अच्छे धे के लिए हो तो अच्छी बात है जैसे नरेंद्र मोदी जी के न वो जब मैं जेल में था तो मेरे से जेल में भी मिलने आए थे तो बहुत सारा बीजेपी के नेता जैसे बिनोत तावडे जी सुसिल मोधी जी और भी बहुत सारे नेता जो है मेरे लिए आवाज उठाए थे जब मैं बूरे दिनों में था तो माने कहा और मैं जो है बीजेपी उमीदवार के तोर पर्चा भरने वाले थे यूट्यूबर से आप पश्च में चंपारन सीट से निर्दली उमीदवार बनने वाले थे देखे मैं कुछ विहार के लिए करना चाहता था और मेरा सिर्फ और सिर्फ इतना मकसद था कि तेजस्वी आदो जी जिस परकार से हम जैसे लोगों को फसा के जेल में डालके अपना जंगल राज का बढ़ावा करना चाहते थे तो मैंने तो जेल जाने से पहले ही कहा था कि सरकार गिरा दूँगा और उनकी सरकार को बगवाने गिरा दिया फिर जब मैं बाहर आया तो मुझे लगा कि ये सिस्टम जो है मुझे बार बार परसान करेगा अभी मेरे पास एक डॉकुमेंट्स आया है मैं उसको आपके पास भेज दूँगा अभी दस दिन पहले तेजस्वी जी के कुछ लोग जो है मेरे उपर सीसीय लगाने के लिए जो है न बेतिया के डियम साहब को लेटर लिखेता है दस दिन पहले अब जारा सोचिए अगर मुझे भारतिय है जनता पाटी कहती है कि आप चुनाओ लड़ते हैं चुनाओ लड़के जो काम कीजिएगा उससे अच्छा है कि आप हमारे साथ मिल के वही काम कीजिए बिहार को मजबूत कीजिए बिहार के लिए आवाज उठाइए तो मैंने सोचा कि है कि भारतिये जनता पाटी के साथ मिलके अगर काम जो है मैं पहले अकेले जो है अगर दस काम कर पाऊंगा तो भारतिये जनता पाटी के साथ मिलके जो है नहीं यूट्यूब पे तो आऊंगा मैं और यूट्यूबर वाला टैग जो है हमेशा मेरे साथ जुड़ा रहेगा और मुझे इस बात का गर्व है लेकिन वहाँ से आप जेल भी पहुंच गए थे जेल तो जबरदस्ती पहुंचाया गया था जेल तो तेजस्वी यादोजी किसी भी यूवा को जो है बिहार में देखना तक पसंद नहीं करते हैं किसी भी टैलेंटेड यूवा को वो चाते हैं कि पूरे बिहार आपके पास साइकोट का मदुराई बेंच ने लिखा क्या वो अपने जज्जमेंट में लिखा है कि एने से इनके उपर लगाया जाना दुर्भाग के पूर्ण है लेकिन आप जब आप जेल में थे तो थोड़ा तूट भी गए थे थोड़ा परेशान हो गए थे जब निरंकूस सासक जो यह कभी नहीं आएंगे तो पूरा लोकतंत्र खत्रे में यह सविदान की दुआई देते हैं और सिर्फ पर सिर्फ अपनी परिवार की बात करते हैं समाजवाद की बात करते करते जो है सिर्फ पर सिर्फ अपना ती जोरी भरते हैं और आप बताईए ऐसे आलोकतांत्रिक ग अब बतायें लालू जी के परिवार में जितने भी लोग आज चुनाू लड़ रहे हैं उ Demi पेटी है अब बताये कि बिहार में लालू परिवार ने पिछले 35 साल से एक भी मुसल्मान का भला किया होक पहले तो जो केस पटना में दर्ज हुआ वो सारे के सारे case में जो है मुझे रिहाई मिल गई मतलब case खतम हो गया कमाल की बात ये है कि तेजस्वी आदो जी की जिस दिन सरकार गिर रही थी उसके पाँच दिन पहले वो मेरा सारा case speed trial में डाल दिये थे पता है आपको मेरा सारा case speed trial में पतना कोट में चला है, रेप का केस स्पीड ट्राइल में इन लोगों ने नहीं चलवाया मडर के केस इन लोगों ने स्पीड ट्राइल में नहीं चलवाया, बालू, माफियाओं पर आप चेक्ते दुश्मनी क्यों है जैसरी आदफ को अगर वो आगे आएगा तो यूराज का सिंगहासन खत्रे में पड़ जाएगा, इसलिए उन लोगों ने ऐसा किया और मेरा सारा केस स्पीड ट्राइल में उस सारे केस में मुझे बाईजत बरी कर दिया कोट ने लेकिन आपने तो आरजेडी पर और उस सरकार पर बड़े सारे सवाल उठाएते अब नितीश के साथ, नितीश बाबू के साथ तो अब आप खुद हो गए? यानि आप बीजेपी में हो गए? नितीश कुमार के खिलाब मैंने जेल से निकलने के बाद कभी भी कुछ नहीं कहा है, आप देख सकते हैं और मेरे सारे वीडियो को देख सकते हैं तो बिहार के कुछ अधिकारियों को लगने लगा कि तेजस्वी का ही आदेश जो है ना वो सर्वमान होगा तो इसलिए वो लोग जो है उनके आदेश को मानते हुए जो है हम लोगों को भरपूर जो है पड़तारित भरपूर फसाने का प्रयात और हर चीज़ की है लेकिन हला कि बाद में जो है कोट ने हमारे साथ इंसाफ किया और बाईजत बरी होके आज मैं आपके सामने बैट हूँ लेकिन लालू परिशाद यादव के कई चेहरे मैदान के अंदर है आपने इनकी बाद भी की रोहीनी अचा रहे हैं मीशा भारती हैं तेजस यादव हैं राब्री देवी पहले मुख्यमंत्री रही बिहार के लोगों को पता नहीं है पूरी जनकारी राब्री देवी फाइ सरकार का मुख्य होते हैं तो फाइनस मिनिस्टर के बरी बाद है राब्री देवी जी भी मेरे लिए आधर नहीं है लेकिन लालू जी अब मैं कहूं कि मेरी मा जो है बियार की मुख्यमंत्री बन जाए मेरी मा तो राब्री देवी जी से ज्यादा पढ़ी है राब्री देव दिखिक जिसका जो काम है उसको वह काम करना चाहिए जो जिस लाइक है उसको उस लाइक काम मिलना चाहिए? राब देभी जी मुक मंतरी बनने लायआख थी क्या, कोई भी बिहारी अपने दिल पर हाथ रख के कहे लेकिन लालू जी लालच में की जेल में हम जा रहा हैं, किसी दूसरे किसी को मुक मंत्री बना देंगे तो दिकत हो जगा अपनी वाइब को बना की चले गए लेकिन मैं फिर आपकी जेल पर आता हूँ जब आप जेल गए क्या आपको लगता है आप पर परतारना हुई था? एक दम बिलकुल परतारना हुई फिजिकल टॉर्चर जो है तामिलनाडो जेल में किसी ने नहीं किया ये बास सत्ते है लेकिन मेंटल टॉर्चर तो मैं हुआ अब ज़रा सोची आठार मुझे लगता था कि तीन चार साल कम से कम मैं जेल में रहूंगा कम से कम और इस सिसाब से उन लोगों ने परियास भी किया था सबको पता है मा तो बहुत परिसान हो गई मा को बीपी का बिमारी हो गया ये चीज़ है और मैं भगवान से प्रारतना करूंगा कि कोई भी लड़का अपने लिए जो है किसी दूसरे किसी के मा को पढतारीत ना करे तीजस्वी जी जो है अपने लिए जो है ना मुझे पढतारीत किया और उस चकर में मेरी मा भी पढतारीत हुई एक दस बाई छे के कमरे में मैं पैंतालीश डीग्री टेmпरेचर में उस जेल में बंद था जिस जेल का अस्थप्ना अंग्रेजियों ने 1865 में कराया था और उस सेल में बंद था जिस सेल में जो है भारत के अनेकरता सेनानी पे पूरा डिटाब मैंने देखा और मुझे जो है मुझे इस बात का गर्व महसुस हुआ कि इन बिहार में जो है जो अंग्रेजी हुकूमत कायम करना चाहते थे उन लोगों ने मुझे उसी जेल में डाला जिस जेल में हमारे देश के सोतंतरता सेनानी थे आप कहरें क किसी मा का लाल जेल ऐसे ना जाए उसके साथ यतनी प्रतार नाना हो यह आप कहरें अर्विन के जिर्वाल भी तो किसी मा के लाल है वो जेल में देखे अगर मैं बीजेपी पी आरोप है कि वो एजेंसियों का दुरूपयोग नहीं करती है कि दावे से कैसे कह रहे हैं आप यह दावे के साथ इसलिए कहता हूँ कि बीजेपी ने कभी भी किसी सही आदमी को जेल में नहीं डाला अच्छे यह क्या है कि यह हिंदू-मुसल्मान हो रहा है इस चुनाफ के अंदर कौन करता है का है रावल गांधी करता है का है नहीं राम मंदिर में इंविटेशन मिला तो कह है नहीं आप जैंगे किस के पास अभी वायनाड का Election हो गया केरला में वायनाड का Election हो गया तो आप तो जैबे करें गया पहले कहें नहीं गया रावल गांधी यह लोग फरजी लोग है यह लोग तो फहले तो यह यह लोग विदेश से आय Vielen पाए नहीं लिपां़ भारत के संस्कृति और संसकार को नहीं समझ पाएं और आज जो है ये लोग कहते हैं कि सरकार बना लेंगे जो राम को नहीं समझ पाएं भारत के संस्कृति और संसकार को नहीं समझ पाएं वो कभी भी भारत में सरकार को अब नहीं बना पाएंगे एक अगला सवाल मेरा आपसे, क्या आपको लगता है कि आज के दौर की राजनीती के अंदर सोशल मीडिया का बड़ा इंफ्लूंस बढ़ गया है और क्या आपको लगता है यह अच्छा भी और बुरा भी? देखिए, सोशल मीडिया मतलब कि 90% अच्छा है, 10% मैं बुरा कह सकता है बुरा ही क्या है? सोशल मीडिया को अच्छा है, इसलिए कहूँ कि बहुत सारे जगों पे असलील गंटेंट है बहुत सारे जगों पे जैसे बहुत सारे रिपोर्टर का जो है AI जो है आर्टिफिसल इंटिलिजन्स के द्वारा बना दिया गया किसी एप को आइड करते हुए जी और कुछ चीजे जो है गलत तरीके से परसारित भी हो जाता है तो यह चीजे है लेकिन सोसल मीडिया का एक प कि अब बारे में जरूर बोलिंग कनहिया कुमार नौर्थ इस्ट इस बार मनोज तिवारी के खिलाफ लड़ रहे हैं क्या कहना चाते हैं कनहिया कुमार को जो है तेजस्वी आदो जी ने बिहार से भगा दिया अभी यहां पे चुनाव लड़ रहे हैं चड़ाती होगी कनहिया कुमार पसंद है आपको पसंद है क्या मैं तो सवाल पूछ रहा हूँ आपसे मैं भी आप ही से एक छोटा सा सवाल पूछ रहा हूँ जो कभी देश हित की बात नहीं किया हूँ एक बार भी मैंने आपकी प्रदेश के हैं बिहार के हैं देखे वह मतलब की जैसे आप दिखा दिजे को पोड़ा उचे वे प्रूरा में आसपताल में एक फोटो उनकसी चीजब बूरी अरिक्षीड टीलoria के lamos लाने अर्वार के एक यह उचाई पर डूरा गूं पर बिचायां ने विए घ्षी zap 아닐 को सब्द से अपमानित करते trás जो सब्द का इस्तेवाल किसी वो तो देखिए पहले तो Communist Party के थे वहां से भगा दिया गया फिर तेजस्वी आदो जी ने बिहार से भगा दिया ठीक है उसके बाद से दिल्ली है दिल्ली में Congress के कर्या करता है जो local कर्या करता है उनको accept नहीं कर रहे है वो भगा रहे है और राहूल गांदी चाहते है कि इतना ही कहूंगा कि उनको भारत की राजनिती की कुछ समझ नहीं है और जब तक समझ आएगा तब तक उनका उम्र जो है 90 साल पार कर जाएगा लेकिन आप कह रहे हैं कि मैं गरीबी वो तो कह रहे हैं राहूल गांधी कह रहे हैं कि मैं गरीबी मिटा दूँगा ठीक है तो अपनी सारी संपती जो है परसे करना चाहिए जो उनके पास जितनी भी संपती है वो सारी संपती देश के नाम पे कर दे क्या वो करेंगे और सुनिए गरीबी तो इनके पुर्वज भी मिटाते आए हैं प्रियास खुब फ्रांस में धुलाई होने जाते थे बंडी जो है वो ने ने बंडी आते थे उसके पासे जो है इनके पिता जी इनके दादा जी इनकी दादी मा इनके दादी मा के पिता जी सब लोगों ने प्रियास किया लेकिन गरीबी नहीं मिटी गरीबी का मिटी जब एक गरीब का बेटा परधान मंत्री बना नरेंद्र मोदी जी 2014 से 2024 के बीच में और दुनिया का अनेको एजन्सी ने कहा कि 40 करोर लोगों को गरीबी रेका से उपर उठा के जो है अगला नाम नरेंद मोदी था परदान मंत्री नरेंद मोदी आपकी शब्दों में देश का सबसे मजबूत परदान मंत्री और दुनिया का सबसे लोगप्रियनेता मैंने कह रहा हूँ पुरा दुनिया कह रहा है अमिर्का का जो एजन्सी कल-कल सर्वे में बोला है क्या कि अमिर्का में नरेंद्र मोधी जी जह सा पर्धान की सक्त ज़रूरत है अमिर्का की इजेंसि है सुनीता केजलिवाल के बादे मैं आप कुछ कहना जाते है मुख मंत्री वनना चाहती है लेकिन उन्हें मुख मंत्री नहीं बनना चाहिए ठीक है चलिए आपने हमें समय दिया आपको बहुत दो धन्यवाद आपने किमती समय दिया और मनिश कष्यप को जो है इतने बड़े रिपोर्टर है आप यहां पर बिठा के जो है मेरा इंटर्वियू किया इसके लिए मैं आपको तहदिल सदाओं बहुत बहुत धन्यवाद और आपको शुब कामने आपकी नए पारी के लिए। जाहिद।